नमस्कार दोस्तों, अभी इस वीडियो में हम IUPAC name लिखना सीखेंगे। एग्जाम्पल ग्यारह पॉइंट एक कक्षा बारह। दोस्तों यहाँ पे IUPAC name में पहला स्टेप आपका होता है पेरेंट चैन, यानी मुख्य श्रृंखला का चुनाव करना। मुख्य श्रृंखला वह होती है जिसमें नंबर ऑफ कार्बन्स अधिक हो, तो हम गिनते हैं एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। यानी यहाँ पे इस श्रृंखला में भी आपके कितने कार्बन आ रहे हैं, पाँच, और इसमें भी कितने आ रहे हैं, पाँच, यानी दोनों में नंबर ऑफ कार्बन तो सेम है। अब महत्व किसको देना है, उस आ, को महत्व देना है जिसमें सबसे ज़्यादा आपके प्रतिस्थापी समूह जुड़े हुए हो। तो देखिए अभी हमने जो चुनी है इसमें कितने जुड़े हुए हैं, एक दो तीन चार, जबकि इसको चुने तो कितने जुड़े हुए हैं, एक दो तीन। तो इसीलिए हमने ये श्रृंखला ली है, यानी इसको पेरेंट चेन के रूप में चुना है। ओके, उसके बाद देखिए नंबरिंग करनी होती है। नंबरिंग उस साइड से करनी चाहिए जिससे कि आपके जो प्रतिस्थापी है उनको कम से कम नंबर मिले। तो यहाँ पे देखिए आपका OH इसको एक नंबर मिल रहा है, दो तीन चार पाँच, जबकि इस तरफ से लेते हैं तो एक दो तीन चार, इसको पाँचवा नंबर मिलते हैं। यदि आपको डाउट है तो फिर आपको है जो इस नंबरिंग के लिए इसका पोजीशन, इसका पोजीशन, इसका पोजीशन, इनका टोटल कर लेना चाहिए और दूसरी ओर से नंबरिंग करके भी टोटल कर लेना चाहिए। जो टोटल कम आ रहा हो उसको है जो चुन लिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसको क्या कहते हैं, मैथिल। मैथिल कैसे बना, एक कार्बन को क्या कहते हैं, मैथ, इसके पीछे वाई एल जोड़ दो तो ये आपका क्या बन जाता है, मैथिल। तो यहाँ पे इसको क्या कहते हैं, सी एल को क्लोरो। अब उसके बाद यहाँ नाम लिखते समय आप ए बी सी डी का ध्यान रखना पड़ता है। तो देखिए मैथिल का एम, इसका सी, तो ए बी सी डी में सी पहले आता है, इसीलिए क्लोरो को पहले लिखेंगे। इसकी पोजीशन कौन सी, चौथी, तो फोर क्लोरो। मैथिल यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो यहाँ कौन सी पोजीशन पर है, दो पर, यहाँ पर तीन पर, दो बार आया इसीलिए डाई। और यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह कि आपके नंबर और वर्ड के बीच इस प्रकार का ये हाइफन आता है, यानी डैश आता है। ओके, दो बार आया तो दो के लिए डाई और ये आपका मैथिल। उसके बाद जो आपकी पेरेंट चैन है उसमें कार्बन कितने हैं, पांच कार्बन है। पांच कार्बन को क्या कहते हैं, पेंट।
सिंगल बॉन्ड है तो इसके पीछे एन जोड़ते हैं, हम जानते हैं, लेकिन OH जुड़ा हुआ है तो यहाँ पे इसका नामकरण करते समय आपका ये जुड़ता है एन प्लस ओल। और जो OL है यानी OH है, ओल क्या है इसका, OH का आपका सफिक्स है, तो OH का कौन सा पोजीशन है उसको यहाँ पे आपको है जो मेंशन करना पड़ता है। तो वन पोजीशन पर है तो ये वन ओल आपका इसका IUPAC name आता है। तो नेम इसका IUPAC काफ़ी बड़ा नेम आया है, four chloro two three dimethyl pentane one ol. अब बात करते हैं इसकी दोस्तों, इसमें ये आपका क्या है, ईथर। तो इसमें देखिए एक तो आपका क्या बनता है एल्कोक्सी, एक बनता है आपका एल्केन। तो एल्कोक्सी उसको लिया जाता है जिसमें नंबर ऑफ कार्बन क्या हो, कम हो, यानी इसमें एक आपकी पेरेंट चैन होती है और एक आपकी आ, एक आपका प्रतिस्थापी होता है। तो पेरेंट चेन वह होती है जिसमें नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा हो, यहाँ पर सेम कॉन्सेप्ट ही लागू होगा। तो यहाँ पे नंबरिंग कर दो वन टू थ्री, तो टू नंबर पोजीशन पर आपका कौन जुड़ा हुआ है, दो कार्बन और साथ में ओ है। दो कार्बन को क्या कहते हैं दोस्तों, एथ, साथ में ओ जुड़ा हुआ है तो इसके पीछे ओ एक्स वाई जोड़ दो, यानी टू एथॉक्सी। कितने कार्बन है इसके पेरेंट चेन में, तीन कार्बन, तीन कार्बन को क्या कहते हैं, प्रोप, सिंगल बॉन्ड है तो ये क्या बन गया आपका टू एथॉक्सी प्रोपेन। बात करते हैं दोस्तों अपने इसकी, इसमें करना क्या है, जहां आपका OH है वहां से आपको नंबरिंग देना शुरू करना है, ठीक है। तो एक तो दो नंबर पे आपका आ रहा है, एक कौन से छः नंबर पे आ रहा है, मैथॉक्सी सॉरी मैथिल समूह, सी एस थ्री को क्या कहते हैं, मैथिल। दो बार आया है तो two six dash di methyl. उसके बाद जो ये आपका मेन ब्रांच है यहाँ पे जिस पे OH जुड़ा हुआ है, इसको क्या कहते हैं दोस्तों, फिनोल। ओके, तो ये क्या बन गया आपका two six di methyl phenol. Okay, आसान है। अब बात कर लें तो अपने इस लास्ट की, तो इसमें करना क्या है, यहाँ पे ABCD को ध्यान में रखते हुए आपको नंबरिंग स्टार्ट करनी है। किसको ध्यान में रखते हुए, ABCD को। तो NO2 को क्या कहते हैं दोस्तों, नाइट्रो, इसका पहला अक्षर N आता है। इसको क्या क्या कहते हैं, एथॉक्स, इसका पहला अक्षर E आता है। तो पहले प्रायोरिटी किसको देंगे, इसको, तो वन टू, ठीक है। तो यहाँ पे इसका नाम क्या बना आपका, वन एथॉक्सी, देखिए दो कार्बन है तो एथ पीछे ओ एक्स वाई जोड़ दो। उसके बाद दो नंबर पे आपका आ रहा है एन ओ टू, तो टू नाइट्रो। मेन ब्रांच में कितने कार्बन है? छः कार्बन, छः को क्या कहते हैं? हेक्स। लेकिन ये किस में है? चक्रीय में, यानी एक साइकिल में है, तो इसको क्या कहते हैं? साइक्लो हेक्स। सिंगल बॉन्ड है तो इसके पीछे एन जोड़ दो। ये बन गया इसका आपका IPC name. ओके, चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा।